आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, ये हमारे पास क्वेश्चन दिया है कि कोई travelling wave है is produce long horizontally horizontal string okay कोई लॉन्ग हॉरिजॉन्टल स्ट्रिंग क्या कर रही है? वाइब्रेट कर रही है अप एंड डाउन ओके ये हमारी क्या है? स्ट्रिंग है जो कि अप एंड डाउन क्या कर रही है? sinusoidally वाइब्रेट कर रही है, जिसके कारण उसमें क्या हो रही है? कोई travelling wave प्रोड्यूस हो रही है। The amplitude of vibration is one centimetre उसका जो एम्पलीट्यूड है वो कितना है? वन सेंटीमीटर है। And displacement become zero to hundred times per second तो ये ऑसिलेशन दिया रखा है हमारे पास, ठीक है? तो the linear mass density of string mu की वैल्यू इतनी हमारे पास दे रखी है and it is kept under tension tension की वैल्यू दे रखी है कितनी? 90 न्यूटन ठीक है? तो फ़र्स्ट पार्ट में हमें ये बताना है कि उसकी स्पीड क्या होगी और वेवलेंथ क्या होगी, ठीक है? ये फाइंड करना है। फिर सेकेंड पार्ट में ये बताना है कि assume that the wave moves in positive x direction at t equal to zero and the end is x equal to zero is at its positive extreme position. तो इसके लिए हमें क्या करना है, जब ये ये कंडीशन है, टी की वैल्यू क्या है, टी की वैल्यू ज़ीरो है और एक्स की वैल्यू ज़ीरो है और पॉजिटिव एक्सट्रीम पोजीशन पे है पॉइंट, ठीक है। तो हमें इस कंडीशन के लिए क्या करना है, wave equation लिखना है, ठीक है, ये वैल्यू कर, करनी है। और सी पार्ट में करना है कि उसका velocity और acceleration क्या होगा ये फाइंड करना है। तो लेट्स डू दिस, इसको सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन देखने में बड़ा है बट ज़्यादा बड़ा नहीं, इसको हम बहुत ईजी जल्दी जल्दी कैलकुलेट करेंगे तो बहुत जल्दी ये क्या होगा, सॉल्व हो जाएगा। तो लेट्स डू दिस, इसको सॉल्व करते हैं हम। तो फर्स्ट केसेस में हमारे पास दिया क्या हुआ है, तो हमारे पास जो वैल्यूज दी है, एम्पलीट्यूड दे रखा है, एम्पलीट्यूड कितना दे रखा है हमारे पास, वन सेंटीमीटर, और उसके बाद उसने टेंशन दे रखा है कितनी, 90 न्यूटन, ठीक है। म्यू की वैल्यू हमारे पास गिवन है कितना, 0.1 केजी पर मीटर, ये वैल्यू हमारे पास गिवन है। और साथ ही में हमारे पास क्या गिवन है, यहाँ ये ऑसिलेशन दिया है तो हम फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या हो जाएगी, 200 अपॉन टू, ओके। तो ये क्या दिया हुआ है, तो हम देख सकते हैं कि अगर ये हमारा मीन पोजीशन है तो पार्टिकल हमारा ये इधर अपवर्ड डायरेक्शन में ऐसे जा रहा है, फिर क्या हो रहा है, नीचे आ रहा है, तो एम्पलीट्यूड बोला है कि उस 200 टाइम्स क्या हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट जीरो हो रहा है। तो जब यहाँ से यहाँ जाएगा ये और फिर यहाँ से आया तो एक ऑसिलेशन कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो उसकी फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, उसकी हाफ हो जाएगी, 200 बाई टू। तो हमारे पास जो फ्रीक्वेंसी मिल जाएगी वो क्या आ जाएगी, 100 हर्ट्ज, ओके। अब हमें फ्रीक्वेंसी मिल गई, अब हम क्या करते हैं, velocity कैलकुलेट करते हैं। V, v की वैल्यू क्या होती है, अंडर रूट में टी बाई म्यू। तो v की वैल्यू क्या आ जाएगी, अंडर रूट में 90 अपॉन म्यू क्या है, 0.1। तो इसको सॉल्व करेंगे तो v की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 30 मीटर पर सेकेंड। ये तो velocity आ गई। और वेवलेंथ निकालने के लिए क्या होता है, वेवलेंथ Velocity upon frequency okay तो लेमडा की वैल्यू क्या हो जाएगी? Velocity कितनी है? थर्टी फ्रीक्वेंसी हमने कितने निकाला? हंड्रेड तो लेमडा हमारे पास कितना आ जाएगा? ज़ीरो पॉइंट थ्री मीटर ये हमारे पास क्या आ गया? लेमडा आ गया, ठीक है? अब क्या करते हैं? इसका बी पार्ट सॉल्व करते हैं। तो बी पार्ट में उसने हमें बोल रखा है कि क्या करना है, हमें वेव का इक्वेशन लिखना है condition t equal to zero और एक इंड क्या है, x equal to zero पे है, ठीक है? तो let's do this B part को कर लेते हैं। तो बी पार्ट के लिए हमारे पास जो वैल्यूज़ हैं तो बी पार्ट में हमारे पास जो इक्वेशन होगा उसने बोला है कि x equal to zero पे हमारा पॉजिटिव extreme position है। मतलब x equal to zero पे हमारा जो डिस्प्लेसमेंट है वो क्या है, मैक्सिमम है। और हमारा जो मोशन है वो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में हो रहा है। तो जनरल वेव का इक्वेशन क्या होता है, ए कॉस ये क्या हो जाएगा, omega t minus k x. जब वेव किस डायरेक्शन में मूव कर रही हो, पॉजिटिव डायरेक्शन में, तो ये हमारे पास इक्वेशन होता है। अब y equal to amplitude कितना है हमारे पास, वन सेंटीमीटर है, तो वन सेंटीमीटर कॉस ओमेगा को हम लोग क्या लिख सकते हैं, टू पाई, फ्रीक्वेंसी भी लिख सकते हैं टू पाई न्यू, तो two pi into hundred into t minus और साथ में क्या आएगा के, के को क्या लिख सकते हैं, two pi by lambda, two pi upon यहाँ ये क्या हो जाएगा zero point three into x. अब इसको थोड़ा अच्छे से, अच्छे ढंग से लिख देते हैं ताकि देखने में थोड़ा अच्छा लगे। तो वन सेंटीमीटर कॉस ये क्या हो जाएगा, टू पाई हमने क्या किया कि अगर यहाँ से कॉमन निकाल लें, ठीक है, टू पाई हम बाहर निकालेंगे तो ये क्या आएगा, hundred t minus x upon zero point three, okay. ये हमारा क्या हो जाएगा, वेव का इक्वेशन हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा सेकेंड पार्ट का इक्वेशन हो गया, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, थर्ड पार्ट को प्रोसीड करते हैं, थर्ड पार्ट को सॉल्व करते हैं। तो थर्ड पार्ट में हमें बताना क्या है, हमें बताना है कि उसकी velocity और acceleration क्या होगा। तो let's do this, third part को भी सॉल्व करते हैं। तो हमें क्या फाइंड करना है, first of all velocity find करना है। तो velocity फाइंड करने के लिए हमारे पास डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन दिया है, v क्या हो जाएगा, d y by d t. इसको क्या करते हैं, टाइम के साथ डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो आ, ये क्या आएगा, ये आएगा हमारे पास वन सेंटीमीटर कॉस का क्या हो जाएगा, माइनस साइन, बाहर क्या आ जाएगा माइनस साइन, अंदर वाले सारे टर्म उसी तरह two pi hundred t minus x by zero point three ये, और साथ में मल्टीप्लाई में क्या आएगा, जब अंदर वाले टर्म को टी के साथ डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा, टू पाई इंटू हंड्रेड, ये वैल्यू भी आएगी, ठीक है। ये हमारी क्या आ गई, velocity आ गई।
अब उसने बोल रखा है कि velocity किस पॉइंट पे चाहिए हमें? velocity किस पॉइंट पे चाहिए हमें? T की वैल्यू 10 मिली सेकेंड होनी चाहिए। ये देखिए, ये टेन टी की वैल्यू 10 मिली सेकेंड और x की वैल्यू कितनी होनी चाहिए? 50 सेंटीमीटर ठीक है? तो हम क्या करते हैं, अपने वैल्यू में रख देते हैं। Given that t equals to 10 milli second और x की वैल्यू कितना है? 50 सेंटीमीटर ओके तो लेट्स डू दिस इसको करते हैं तो हमारा जो v आएगा minus one centimetre into two pi into hundred sine ये क्या आ जाएगा? टू पाई ब्रैकेट में hundred into T ten milli second है। तो, तो ये कितना हो जाएगा? Ten into ten to the power minus three ये हो जाएगा माइनस एक्स की वैल्यू कितना बोल रखा है? फिफ्टी ठीक है? तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास? Zero point five upon zero point three ये वैल्यू ओके अब इसको क्या करते हैं? सॉल्व करते हैं। तो सॉल्व करेंगे तो हमें कितना मिलेगा? ये देख सकते हैं कि आप ये वन थाउज़ेंड हो जाएगा, उसमें ten to the power minus three से मल्टीप्लाई करेंगे, वन आ जाएगा। और फाइव बाई थ्री में हम क्या करते हैं फिर? इसको वन सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो ये आएगा two pi into hundred into ten to the power minus two sine ये क्या हो जाएगा? वन और ये फाइव बाई थ्री हो जाएगा, ओके? तो टू पाई माइनस, अरे सॉरी यहाँ वन होगा, one minus five by three तो ये माइनस करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी, ये आएगी, ये हंड्रेड और ये कैंसिल हो जाएगा, ये दोनों value minus two pi sine ये क्या आ जाएगा? थ्री माइनस फाइव ओके? तो थ्री में से जब फाइव को माइनस करेंगे तो माइनस में आएगा और ये क्या आ जाएगा? Minus four pi by three okay? ये वैल्यू आ जाएगी और साइन माइनस थीटा क्या होता है? प्लस थीटा होता है तो ओवरऑल जो हमारी velocity आएगी वो आएगी तो velocity हमारी आएगी, ये आएगी five point four four metre per second आएगा, ओके? ये हमारे पास क्या आ गई? velocity आ गई उस पॉइंट पे। अब हमें क्या करना है? acceleration फाइंड करना है, ठीक है? तो acceleration फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे? ए इक्वल टू क्या होता है? D V by D T. तो जो हमारे पास velocity वाला टर्म आया हुआ है उसको क्या करेंगे? डिफ्रेंशिएट कर देंगे किसके साथ? टाइम के साथ एक बार फिर से डिफ्रेंशिएट करेंगे। और जब उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, ये ये जो हमारे पास ये होल टर्म है, इसको पूरा क्या करेंगे? डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये क्या आएगा? ये जो वन सेंटीमीटर है उसी तरह, उसके बाद क्या आएगा? हमारे पास two into two pi into hundred, ये वैल्यू आई थी। और साइन का डिफ्रेंशिएशन ये पूरा नेगेटिव था, ये क्या हो जाएगा? कॉस हो जाएगा। कॉस ब्रैकेट में सेम वैल्यूज रहेंगी, टू पाई हंड्रेड, उसके साथ क्या था? Hundred T minus X upon zero point three ये वैल्यू थी। और फिर से जब टी के साथ इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये वैल्यूज जो हो जाएँगी, ये क्या हो जाएँगी? स्क्वायर हो जाएँगी। ठीक है? ये हमारा क्या आ जाएगा? एसेलरेशन आएगा। अब फिर से क्या करते हैं? X की वैल्यू 50 और t की वैल्यू 10 पुट कर लेते हैं। तो जब ऐसा करेंगे तो हमारा ये क्या आ जाएगा? ये 10 to the power minus three in sorry ये टू होगा माइनस टू टू का स्क्वायर क्या आ जाएगा? फोर पाई का square three point one four into three point one four into ten to the power four hundred का square cos two pi bracket में यहाँ जब वैल्यू रखेंगे तो सेम चीज़ आएगा तो ये कितना आएगा? डायरेक्टली हम लिख देते हैं माइनस ये क्या आ जाएगा? टू बाई थ्री ओके इसको आप सॉल्व कर लेते हैं। तो ये क्या आएगा? Ten to the power four यहाँ प्लस में, यहाँ माइनस में है तो ये आ जाएगा four into three point one four into three point one four ये इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी? Ten to the power two बच जाएगा। और ये कॉस कॉस इसकी वैल्यू फाइंड कर लेते हैं तो ये कितना आएगा? इसको फाइंड करेंगे तो हमें ये मिलेगा। ये आएगा हमारे पास minus one nine seven one point nine two metre per second square, okay. Negative direction केवल क्या करता है? डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है। तो एक्सेलरेशन को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। ये देखिए, अगर इसको हम लिखें one point nine seven kilometre per second square तो ये वैल्यू क्या है? अप्रॉक्सली इक्वल है क्या? Two kilometre per second square के इक्वल है। तो ये हमारे बॉडी का क्या आ जाएगा? एक्सेलरेशन। ये हमारी क्या हो गई? velocity हो गई उस बॉडी की उस पॉइंट पे, और ये हमारा क्या हो गया? उस बॉडी का acceleration हो गया, ओके। तो ये हमारा क्या है? फाइनल आंसर है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।